Reena ji, thank you.
<clears throat> देखिए बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि सत्ता के लोभ के लिए भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी जी कुछ भी करने को तैयार हैं। प्रज्वल रेवन्ना जैसे मास रेपिस्ट, मास बलात्कारी के लिए वोट मांगने को तैयार हैं। ब्रजभूषण शरण सिंह, जिसपे हजारों महिलाओं का यौन शोषण करने का आरोप है, उसके बेटे को टिकट देने के लिए तैयार है। आज मेरे को इतना गुस्सा आ रहा है इस भारत में रहने वाली एक नारी होने के नाते कि आपने हम में से किसी की एक नहीं सोची, और फिर आप बोलते हैं मंगलसूत्र की आप बात करते हैं। खबरदार, आपको कोई हक नहीं है मंगलसूत्र की बात करने का। मंगलसूत्र पे तो आपने उसी दिन लात मार दी जिस दिन आपने प्रज्वल रेवन्ना के लिए वोट मांगे। कितने घरों के मंगलसूत्र उसने बर्बाद करे, और सिर्फ एक सीट के लिए आपने उसके लिए वोट मांगे। आपको पता था, सबको पता था कि उसने कितनी सारी महिलाओं के साथ बलात्कार किया है, और एक सीट के लिए आपने अपना जमीर बेच दिया, आपने सब कुछ बेच दिया कि एक सीट मिल जाए। वही आपने कैसरगंज में करा कि आपने एक सीट के लिए फिर से ब्रजभूषण शरण सिंह के बेटे को आपने टिकट दिया। अब आपको क्लियर है कि पूरे देश के सामने आप बेनकाब हो चुके हैं। पूरे देश को समझ में आ गया है कि सत्ता के लालच में आप देश को बेच चुके हैं। आपने पैसे वैसे ही पूरे देश की सारी संपत्ति अपने दोस्तों के नाम कर दी, और अब देश को यह भी क्लियर है कि आप संविधान को बदलने की कोशिश कर रहे हैं, आप आरक्षण खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, आप दलितों का, पिछड़े वर्ग का, सबका आरक्षण खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। आपके सामने आपकी हार आपको नजर आ रही है। जब आपको हार नजर आती है तो आप क्या करते हैं? आप अपने फेवरेट टॉपिक पाकिस्तान पे पहुंच जाते हैं, और वही आपने शुरू कर दिया। अब आप पाकिस्तान की बातें करने लगे। 10 साल से आपका देश पे राज चल रहा है, 10 साल में आप ये नहीं गिना पाए कि आपने महिलाओं के लिए क्या किया, किसानों के लिए क्या किया, युवाओं के लिए क्या किया, वो कुछ आप नहीं बता पा रहे हैं। फिर से वही कि मंगलसूत्र आपका बेच दिया जाएगा। मंगलसूत्र तो उसी दिन गिरवी हो गया जिस दिन आपका पेट्रोल 100 रुपए के पार हो गया और आपका सरसों का तेल 250 रुपए के पार हो गया। मंगलसूत्र तो देश की महिलाओं का तभी गिरवी हो गया था।
सुन रहे हैं ना सुधांशु जी?
अब किसी के पास मंगलसूत्र बचा है?
फायदा सुनते तो बहुत कुछ है, लेकिन सुनने के बाद समझते कहाँ हैं।
जब 25,000 का सोना था, एक मिनट खत्म करने दीजिए मेरे को प्लीज।
प्लीज प्लीज बोलिए आराम से।
जब 2014 में 2014 में 25,000 रुपए सोना था, आज 75,000 रुपए सोना है। मंगलसूत्र बचा किसके पास है सुधांशु भाई? और मुझे बहुत दुख होता है कि सुधांशु भाई जैसे पढ़े लिखे लोग ऐसा कुतर्क दे रहे हैं कि परिवारवाद क्या है और पता नहीं क्या गोल मरोल करके कैसे आप जस्टिफाई कर रहे हैं। क्या आपकी मजबूरी है कि आप एक यौन शोषण आरोपित, और एक नहीं हजारों महिलाओं ने उस पर यौन शोषण का आरोप लगाया है, उसके बेटे को आप टिकट दे रहे हैं? एक सीट आप कम जीतते तो क्या होता, आप तो 400 सीटें जीतने वाले हैं, तो एक सीट में क्यों आपकी जान अटकी हुई है? किसी और को वहां से टिकट दे देते। कम से कम इस देश की बेटियों को, इस देश की महिलाओं को ये तो लगता कि आप उनके साथ खड़े हैं। लेकिन हम सबको क्लियर हो चुका है, देश की कोई महिला आपको इस बार वोट नहीं देने वाली है।
Sudhanshu ji quick answer, Sudhanshu ji quick answer.
Sudhanshu भाई जरा जाइए, जमीन पे उतरिए,
Okay Reena ji, Renu Mittal ji आ रहा हूं, राहुल देव जी आ रहा हूं, रत्नाकर जी आ रहा हूं। सुधांशु जी क्या, नहीं सिर्फ उसमें पूछ रहा हूं, नहीं ओके रीना जी प्लीज आप जवाब दीजिए, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, क्या बृजभूषण शरण सिंह सचमुच उनका इतना दबदबा है कि पूरे विपक्ष के ये जो आलोचना है बीजेपी सह रही है, मतलब उस एरिया में?
ऐश्वर्य जी, अब ऐश्वर्य जी मेरा ये कहना है, नहीं ऐश्वर्य जी अब मेरी बात सुनिए। ऐश्वर्य
ब्रिज जी, सुधांशु जी मेरे को
जी मैं थोड़ा आपत्ति दर्ज करूंगा। 1:4 डिबेट है और सब लोग लंबा लंबा प्रवचन देने के बाद कहा जाएगा क्विक आंसर तो not possible.
अच्छा ठीक है, लंबा दीजिए।
हर व्यक्ति के बोलने के बाद मुझे मौका दिया जाए, अन्यथा क्योंकि सबके सवाल मुझसे हैं ना रीना जी भदौरिया से पूछ रही हैं, ना भदौरिया जी त्रिपाठी से पूछ रहे हैं, तो भदौरिया जी भड़बड़ाइए नहीं, फिर जवाब भी हमें देना पड़ेगा।
ओके सुधांशु जी, सुधांशु जी जब मोदी, एक सेकंड रिलैक्स अनुराग जी, सबका ऑडियो डाउन सिवाय मेरे, रिलैक्स।
अब मैं जवाब देना शुरू, अब मैं सबका अब जवाब देना शुरू करता
सुधांशु जी यार क्या, एक सेकंड सुधांशु जी, सुधांशु जी जब मोदी जी 1 वर्सेस 500 कर सकते हैं, पूरा पूरा विपक्ष वर्सेस नरेंद्र मोदी है, तो सुधांशु वर्सेस 5 तो चलता है।
हूं, अब मैं जवाब देना शुरू करता हूं। हाँ तो मैं जवाब 2 मिनट समय मिलेगा ना,
चलिए हाँ, पूरा पूरा टाइम लीजिए, चलिए हाँ ओके thank you, जय हिंद।
मैं तो बिल्कुल तैयार हूं, पर यह नहीं हो सकता ना कि फिर आप समय कहेंगे कि साहब 1-6 मिलना चाहिए, मगर सवाल सारे हमसे होंगे।
नहीं नहीं पूरा लीजिए, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, ओके ठीक है, जय हिंद, चलिए।
हाँ अब मैं बताता हूं, ये रीना जी जब आक्रोश में बोल रही थी कि जिस व्यक्ति ने इतनी महिलाओं के साथ बलात्कार किया और उसका संरक्षण देने के लिए, तो मुझे लगा शायद ये शाहजहां शेख के बारे में बोल रही है, जिसमें अनुसूचित जनजाति की कितनी ही महिलाओं ने किस किस ढंग की बातें लिखी और उसके बाद सारा सेकुलर शांति उसके ऊपर बनी रही। मुझे लगा कि जब ये बोल रही हैं तो शायद ये उन महिलाओं के लिए भी बोल रही हैं जिनके के लिए इनके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जी ने मजाक उड़ाया था विधानसभा में खड़े होकर कश्मीर फाइल्स के मुद्दे पर, जब 1, 2, 4 नहीं पूरी कौम के लिए कह दिया गया था कि हिंदुओं कश्मीर घाटी छोड़ के चले जाओ और अपनी महिलाओं को छोड़ जाओ, तो हंस के मजाक उड़ाते हुए कह रहे थे कि वो फिल्म को यूट्यूब पे डाल दो। महिलाओं के प्रति कितना इनके मन में सम्मान है, तो ये बगल में बैठे हुए भदौरिया जी, जब बच्चियों ने आत्महत्या कर ली थी तो इनके नेता ने कहा था लड़कों से गलती हो जाया करती है। ये शायद महिलाओं के सम्मान के लिए दिल्ली में बैठी हैं, वो छोड़िए पुरानी बात, तंदूर कांड क्या हुआ, वो सब जला दिया गया, अलग है।
का गाना बहुत दिन से गा रहे हो।
ये शायद उन महिलाओं के लिए बोल रही होंगी जिसके लिए केरल में कम्युनिस्ट पार्टी के मुख्यमंत्री वीएस अच्युतानंदन ने कहा था कि कई हजार लड़कियों के साथ किस ढंग का अत्याचार केरल में हो रहा है। और कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री ओमन चांडी ने फ्लोर ऑफ the house के ऊपर 300 महिलाओं के बारे में बात कही थी। नहीं नहीं, वो महिलाएं नहीं, उसमें कुछ नजर नहीं आता है। अरे वो सेकुलर शांति है, उसके ऊपर सेकुलर मौन धारण करके रखना है। और यहां जो आपने बृजभूषण शरण सिंह पे कहा तो मैं जवाब देना चाहता हूं। सबसे पहले उसको पद से हटाया गया, बृजभूषण शरण सिंह पद से हटे। नंबर 2, उसके बाद कुश्ती एसोसिएशन ने जांच की, उसके बाद दूसरी जांच उसके ऊपर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की शुरू हुई, उसके बाद तीसरी जांच दिल्ली पुलिस की शुरू हुई और वह जांच कोर्ट के दिशा निर्देश में चल रही है और उसके बाद टिकट नहीं दिया गया। मगर मैं पूछना चाहता हूं, ये शाहजहां शेख से लेके कश्मीर में जिन लोगों ने महिलाओं के साथ किया था, वो आकर प्रधानमंत्री के साथ रेड कारपेट welcome में बैठ के बातें करता था, उसके लिए आपके मुख्यमंत्री खड़े होकर मजाक उड़ा रहे थे विधानसभा के पटल के ऊपर। और आपने कहा रीना जी पाकिस्तान की बात हम तो नहीं लाए, ये तो पाकिस्तान का फवाद चौधरी बोल रहा है मंत्री कि मोदी नहीं आना चाहिए, बीजेपी नहीं आनी चाहिए भारत में, और rahul gandhi जो बोल रहा है सच है। और ये वही फवाद चौधरी है, मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, जिसने पाकिस्तान के मंत्री के रूप में पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में कहा था कि हमने पुलवामा तक घुस के मारा है। यह फ्लोर ऑफ the house पे सरकार के मंत्री का बयान था और यह वही है जिसका जवाब हमने फिर घुस के वो मारा था जिसपे खड़े होकर ये कहते थे कितने मरे, कौवे मरे कि पेड़ गिरे, बिल्डिंग गिरी कि पेड़ गिरे, ये सारे सवाल कह के सबूत मांगते थे, तो हम नहीं लाए हैं बीच में।
Visuals
और मैं ये भी बताना चाहता हूं, इसके साथ साथ रेवन्ना की बात पे मैं कहना चाहता हूं, सरकार किसकी आप कह रही, सबको पता था, सरकार तो कर्नाटक में कांग्रेस की है, सबको पता था और कोई कार्रवाई सरकार ने नहीं की। सबको पता था, सरकार ने गिरफ्तार नहीं किया।
भैया
सबको पता था, सरकार ने जाने दिया।
10 seconds Anurag ji, आ रहा हूं,
क्यों? क्योंकि राजनीति करनी है।
जी खिसिया रहे हैं, छोड़ दो, बेचारे खिसिया गए।
उन महिलाओं के प्रति सहानुभूति होती तो
ऐश्वर्या जी, हम लोग बोले।
आ रहा हूं रीना जी, होल्ड ऑन।
प्रज्वल रेवन्ना को गिरफ्तार किया जाता।
खिसिया गए, इनको आने
ओके,
और मैं अंत में कहता हूं,
वाले अब एक खिसिया रहे हैं, इनके पास कोई
हाँ,
मणिपुर को लेके, अब सुनिए, मणिपुर को लेके मैं पुनः कह रहा हूं, भदौरिया जी को चैलेंज देके और त्रिपाठी जी को चैलेंज देके, पिछले 2 साल से आपने दिल्ली में मणिपुर को लेके बहुत कुछ बोला है, इंफाल में क्यों नहीं बोला है?
मुद्दा नहीं तो चले गए पाकिस्तान।
इंफाल में एक प्रदर्शन नहीं किया है, इंफाल में आपने एक नोटिस नहीं दिया सरकार के खिलाफ, इंफाल में आपने मणिपुर विधानसभा में सरकार के खिलाफ नोटिस नहीं दिया, चूंकि आपको मणिपुर की महिलाओं से हमदर्दी नहीं है। दिल्ली में राजनीति करनी है मणिपुर को लेकर, अन्यथा जवाब दीजिएगा कि मणिपुर में कोई प्रदर्शन, कोई नोटिस, कोई अविश्वास प्रस्ताव क्यों नहीं है? मुझे इसका जवाब चाहिए। अब बिल्कुल एक्सपोज है कि किसके मन में क्या सहानुभूति है और कौन क्या छलावा कर रहा है, यह बिल्कुल साफ है। मैंने हर चीज का जवाब दे दिया, महिलाओं के सम्मान से लेके, पाकिस्तान से लेके, मणिपुर से लेके, और ये जो अनुराग भदौरिया जी नॉन स्टॉप बोलते रहते हैं, इनके तो नेता आजम खान है।
सुनो, 30 मिनट तो बोले हो, 30 मिनट यहाँ लेक्चर देने आए थे, लेकिन लेक्चर चले गए पाकिस्तान पे बोलने के लिए,
लोकसभा अध्यक्ष की पीठ पर बैठी हुई महिला के साथ बदतमीजी की और 3 दिन तक माफी नहीं मांगी, और
okay,
मुद्दे पे तो बोले नहीं आप।
ये कह रहे हैं आए बाएं साएं बोलते
can I be on air now?
पाकिस्तान पे
Relax,
हैं।
भाई साहब सुनिए, आपकी प्रत्याशी वोट जिहाद बोल रही है।
हाँ,
वोट जिहाद तो बड़ा सेकुलर संगीत है ना, यहाँ बाएं साएं नहीं है।
वोट से जिहाद। पीएम ने आज उसको डिस्गस्टिंग कहा है।
अब भदौरिया जी जवाब दीजिएगा।
पीएम ने आज।